Hello students, welcome back to my YouTube channel study at home with Sandeep Tripathi. So बेटा आज के इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ noun case, और इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैंने लिया हुआ है फ़िलहाल अभी Class 6 स्टैंडर्ड की ये बुक है New Grammar Magic. ओके एवरीवन, जो कि Madhuban Publication की बुक है, इसको मैंने लिया हुआ है। पहले मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा कि noun case के काइंड्स क्या-क्या होते हैं, उनके बारे में डिटेल्स प्रोवाइड करूंगा। देन आफ्टर इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे इस चैप्टर के एक्सरसाइजेस को। ओके एवरीवन, और अगर हाँ चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। च-, सब्सक्राइब करने के बाद आप नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, जिससे कि जो भी मेरी अपकमिंग वीडियोज़ हो वो वीडियोज़ आप मिस ना करें। ओके एवरीवन, और वीडियो के एंड पे अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा कि वेदर ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा कि नहीं लगा, क्योंकि आपके फीडबैक के बाद ही मुझे पता चलता है कि मैं, मेरा जो ये एफर्ट है आप लोगों के लिए यूज़फुल है कि नहीं है, जिससे कि मैं फर्दर वीडियोज़ भी आप लोगों के लिए रिकॉर्ड करूँ। तो पहले इसको हम लोग इरेज करते हैं, फिर बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। सो एवरीवन देखिए, पहले हम ये समझते हैं कि एक्चुअल बेटा देखिए noun case है क्या। तो ये समझिए कि noun case में हम बात करते हैं नाउन के सिचुएशन के बारे में। सिचुएशन के यहाँ पे मतलब क्या है कि नाउन का यूज़ कहाँ पे हो रहा है। तो नाउन के यूज़ जिस जगह पे हो रहा है, यानी उसके प्लेस के आधार पे नाउन के कुछ ऐसे noun case के कुछ काइंड्स बताए गए हैं, जिसमें कि जो पहला केस बताया गया है that is known as nominative case. Okay everyone, हाँ यहाँ पे एक चीज़ आप लोग और समझिएगा कि nominative case को बेटा कई सारी बुक्स जब आप पलटेंगे तो वहाँ पे आप देखेंगे कि इसको एक और नाम से जाना जाता है, that is subjective case. Okay everyone, तो nominative case को आप दो तरीके समझिएगा कि nominative case क्या है, nominative case ही subjective case है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, a noun is said to be in nominative case if it is the subject of a verb. इसका मतलब क्या है, देखिए अगर कोई भी सेंटेंस दिया गया है, कोई भी सेंटेंस लिखा गया है और उसमें कोई नाउन आया है, क्या आया है, कोई नाउन आया है, और अगर वो नाउन किसकी जगह पे है, सब्जेक्ट की जगह पे है, ठीक है, तब कहलाएगा कि वो नाउन किस केस में यूज हुआ है बेटा, वो नाउन यूज हुआ है nominative case में। देखिए यहाँ पे आयुष आप लोगों को पता होगा, टेंस में आपने पढ़ा होगा कि कोई भी सेंटेंस होता है तो कोई भी सेंटेंस में सबसे पहले सब्जेक्ट लगता है, सब्जेक्ट के बाद हम हेल्पिंग वर्ब यूज करते हैं, हेल्पिंग वर्ब के बाद हम मेन वर्ब विथ फॉर्म लगाते हैं और फिर लगाते हैं ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट कहाँ होता है, ऑब्जेक्ट बिल्कुल एंड पे होता है और सब्जेक्ट स्टार्टिंग में होता है। अब आपको यहाँ पे ये सीखना है कि मान लीजिए अगर नाउन सब्जेक्ट की जगह पे यानी कि स्टार्टिंग में यूज हो गया, तब वो कहलाएगा क्या कि ये किसमें है, nominative case में है। अगर आगे भी मैं आपको समझा दूं, अगर वही नाउन कहाँ यूज हो गया, ऑब्जेक्ट की जगह पे यूज हो गया बेटा, तब वो आपका कहलाएगा ऑब्जेक्टिव केस, या कुछ केसेस में से एक्विजिटिव केस भी बोलते हैं। ओके एवरीवन, तो हमने यहाँ पे क्या सीखा कि अगर नाउन सब्जेक्ट की जगह पे यूज हो रहा है तब वो क्या कहलाएगा, सब्जेक्टिव केस कहलाएगा, और ऑब्जेक्ट की जगह पे यूज हो रहा है तो ऑब्जेक्टिव केस कहलाएगा। ठीक है, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, उसको आइए समझते हैं और देखते हैं। सो एवरीवन देखिए, जैसे कि बेटा आप यहाँ पे देखिए लिखा क्या है कि Rimsha Gupta is an intelligent girl. तो यहाँ पे देखिए जो एक बच्ची है जिसका नाम क्या है, रिमशा गुप्ता है। अब देखिए आपको पता होगा कोई भी अगर व्यक्ति होता है तो नाउन होता है। अब देखिए इस पूरे सेंटेंस में जो रिमशा गुप्ता है ये फॉर्मेशन में किसकी जगह पे यूज हुआ है, सब्जेक्ट की जगह पे यूज हुआ है। दैट इज वाई अगर आपसे पूछा जाए रिमशा गुप्ता का यहाँ पे केस क्या है, then you will say sir इसका केस क्या है, nominative case है। ओके एवरीवन, अब देखिए हम ज़रा यहाँ पे नीचे एग्जाम्पल लेते हैं ऑब्जेक्टिव केस का। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए आई मेट योर फादर। तो यहाँ पे देखिए फादर, चूंकि आपको पता है ये कौन सा नाउन है, ये कॉमन नाउन आप लोगों को शायद पता होगा, ये मैस्कुलिन, सॉरी ये आपका क्या हो जाएगा, कॉमन मैस्कुलिन जेंडर है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या है कि आप देख रहे हैं यहाँ पे जो ये फादर आया हुआ है, ये फादर किसकी जगह पे यूज हुआ है, फादर इस पूरे सेंटेंस में ऑब्जेक्ट की जगह पे यूज हुआ है। किसकी जगह बेटा यूज हुआ है, ऑब्जेक्ट की जगह पे यूज हुआ है। तो अब यहाँ पे आपसे अगर पूछा जाए कि फादर यहाँ पे किस केस में है, देन यू विल से कि ये किस केस में है, this is an objective case. The sellers sell onion. अब देखिए यहाँ पे onion it is also noun. अब ये किसकी जगह पे यूज किया गया है, तो यहाँ पे ये यूज किया गया है ऑब्जेक्ट की जगह पे। तो यहाँ पे जो ऑनियन है ये किस केस में है, this is an objective case. अच्छा यहाँ पे देखिए जो सेलर्स है बेटा ये भी एक नाउन है। ठीक है, अगर सेलर्स की बात की जाए, सेलर्स किस केस में है, तो सेलर्स को आप बोलेंगे this is in nominative case. ये किस केस में है, ये nominative case है में। ओके एवरीवन, या फिर इसको आप सब्जेक्टिव केस भी बोल सकते हैं। चलिए अपने थर्ड काइंड्स की ओर चलते हैं, समझते हैं ये थर्ड काइंड क्या है। ये देखिए आपका सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट काइंड, इसे आप प्लीज़ अच्छे समझिएगा क्योंकि आगे जो एक्सरसाइज मिलेगी आपको बेसिकली इसी से मिलेगी। ठीक है, तो देखिए possessive case बेटा बना है पोसेस वर्ड से, किससे मिलके बना है ये, पोसेस। और देखिए पोसेस का मतलब क्या होता है, पोसेस का मतलब बेटा होता है किसी भी चीज़ पे अधिकार जताना। क्या करना, किसी भी चीज़ पे अधिकार जताने का मतलब होता है पोसेस करना। यानी कि जो possessive case है ये हमेशा क्या करता है, नाउन पे अपना अधिकार बताता है। क्या करता है, अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, when a noun is said to be in possessive case If it denotes possession, यानी ये क्या बताए, पोसेशन या ओनरशिप, यानी कि आपका मालिकाना बताए, यानी कि आपको उस पर अधिकार है, ठीक है। A noun or pronoun in the possessive case is governed by a noun that follows. कहने का मतलब क्या है, जब कोई भी नाउन, समझिएगा, जब कोई भी एक नाउन यानी कोई भी व्यक्ति क्या करे, किसी दूसरे चीज़ पे क्या करें, अधिकार दिखाए, अपना पोसेस दिखाए, तो बस वहीं पे हो जाता है possessive case. जैसे कि देखिए यहाँ पे हम एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। आपको एग्जाम्पल दिया गया Amrita's hand bag is on the chair. तो यहाँ पे समझिएगा कि यहाँ पे हैंड बैग पे किसका अधिकार है, यानी ये किसका है, अमृता का है। बात समझ, ये अमृत है, ठीक है। तो वो किसका हैंड बैग है, अमृत का हैंड बैग है, यानी कि हैंड बैग पे किसका अधिकार है, अमृत का है। तो इसीलिए यहाँ पे केस कौन सा बनेगा, पॉसेसिव बनेगा। यहाँ पे देखिए the dog bit the cat's paw, यानी कि यहाँ पे जो कैट्स पॉ आप देख रहे हैं, यहाँ पे ये किसका अधिकार, कैट का इस पाव पे अधिकार दिखाया जा रहा है। जैसे कि मैं बोलूँ कि माई पेन, समझिएगा यहाँ पे अगर बेटा मैं my pen बोलूँ तो यार भाई पेन पे किसका अधिकार हो गया, मेरा अधिकार हो गया। अब देखिए माई तो चूंकि यहाँ प्रोनाउन है, अब माई को अगर मैं हटा के यहाँ पे कर दूँ कि रोहित, मैं क्या कर दूँ, रोहित कर दूँ, और यहाँ पे लिख दूँ आगे पेन, तो देखिए अगर मुझे बताना हो कि ये पेन किसका है, रोहित का है, तो ध्यान रखिए कि इसे हम रोहित पेन नहीं बोलेंगे, इसमें हम लगाएंगे एपोस्ट्रॉफी एस। क्या लगाएंगे, और इसे बोलेंगे हम रोहित पेन। इसे हम क्या बोलेंगे, रोहित पेन। जब हमने रोहित पेन बोला तो रोहित एक नाउन हो गया और रोहित के इस पेन पे अधिकार है, तो आप बोलेंगे यहाँ पे कौन सा केस है, तो यहाँ पे आप बोलेंगे सर यहाँ पे possessive case है। हाँ, कुछ इसके इंपॉर्टेंट रूल्स अब मैं आगे समझाता हूँ, इसको देख लेते हैं, पहले इसे इरेज कर लेते हैं। सो एवरीवन देखिए बेटा, यहाँ पे हमें मेजर पॉइंट सीखना है कि how to form the possessive case, की possessive case को हम आखिर फॉर्म कैसे करते हैं, और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। देखिए तो यहाँ पे जो फर्स्ट रूल ये कहता है to form the possessive case add apostrophe plus S to the noun if noun is plural और already ends in S, just add an apostrophe after this. देखिए इसका मतलब क्या है, देखिए जब कभी भी एक नाउन का बेटा आपको दूसरे नाउन पे अधिकार दिखाना हो, ठीक है, तो यहाँ पे हमने एक नाउन ले लिया और यहाँ पे हमने एक दूसरा नाउन ले लिया। मान लीजिए नाउन कुछ भी हो सकता है। जब इस नाउन के इस नाउन पे आपको अधिकार दिखाना होगा तो आपको possessive case जब यूज करना होगा तो आपको ध्यान ये रखना है कि यहाँ पे आपको लगाना होगा क्या, एपोस्ट्रॉफी एस। जैसे कभी मैंने देखिए एग्जाम्पल लिया था, मैंने मान लीजिए मैं यहाँ पे लिखना चाहूँ राम का बैग, तो इसे मैं राम बैग नहीं लिखूंगा, समझिएगा पहले, ठीक है। इसे मैं कैसे लिखूंगा, यहाँ पे एपोस्ट्रॉफी एस लिखाऊंगा, तो ये हो जाएगा राम्स बैग। लेकिन एक चीज़ ध्यान देना है, अब मान लीजिए यहाँ पे ये जो नाउन है ये नाउन कोई प्लूरल नंबर निकल जाए, क्या निकल जाए, प्लूरल नंबर। अब आपको पता होगा जो मैक्सिमम प्लूरल नंबर होते हैं बेटा वो किसके साथ फिनिश होते हैं, एस से फिनिश होते हैं। अब मैं जैसे बोलूं कि चिल्ड्रंस बैग, या फिर देखिए यहाँ पे जो एग्जांपल लिया इसी को ले लेते हैं, छोटा सा एग्जांपल है। तो अगर मैं बोलूं कि गर्ल्स, मैं गर्ल्स पेन मान लीजिए बोलना चाहता हूँ। देखिए अगर यहाँ पे एस ना रहता, केवल गर्ल लिखा होता, हमें possessive case बनाना तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, एपोस्ट्रॉफी लगा देते हैं, गर्ल एपोस्ट्रॉफी एस, ठीक है, और हमारा ये यहाँ पे क्या बन जाता भाई, possessive case बन जाता। बट यहाँ पे देखिए प्रॉब्लम की बात अब क्या है कि आपका यहाँ पे जो नाउन है वो ऑलरेडी प्लूरल दिया गया है, और प्लूरल में क्या है कि यहाँ पे एस एंड पे है। अब मान लीजिए इसको आप पेन के साथ क्या करना है, आपको पॉसेसिव दिखाना है, तो अब आप यहाँ पे एपोस्ट्रॉफी आप नहीं लगाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए ऑलरेडी ये एंड में एस है। ऐसे सिचुएशन में क्या करना होता है कि आपको केवल ये एपोस्ट्रॉफी लगाना होता है, इस एस को आप यहाँ पे बेटा नहीं लगाएंगे। यानी कि यहाँ पे इसको हम क्या लिखेंगे, केवल और केवल हम लिखेंगे girls then apostrophe then pen. Okay everyone, या बस मैं आपको नाउन मिल गया, ठीक है। और ध्यान रखिएगा अगर वो नाउन के एंड पे एस आ जा रहा है, क्या आ जा रहा है, एस आ जा रहा है, तब उसका पॉसेसिव बनाने के लिए केवल और केवल आप क्या करेंगे, केवल एपोस्ट्रॉफी लगा देंगे और फिर जो नाउन होगा वो नाउन लिख देंगे। और जब कोई नाउन आए और नाउन के एंड में एस ना हो, ठीक है, एस ना हो, तब आप एपोस्ट्रॉफी एस लगाकर दूसरे नाउन को लिख देते हैं। एक बार फिर से इसे समझ लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बॉय, समझिएगा। अब देखिए जो बॉय है, बॉय के एंड में एस नहीं है, मान लीजिए मुझे लिखना है बॉय क्लोथ, ठीक है, तो अब इसका मुझे पोसेसिव बनाना है तो मैं यहाँ पे कर दूंगा बॉयज, यानी एपोस्ट्रॉफी एस लगा दूंगा, बॉयज क्लोथ। लेकिन मान लीजिए वर्ड में बॉय वाला प्लूरल ले लें बॉयज, तो बॉयज में देखिए क्या ये एस ऑलरेडी है, तो इसका हम कैसे पोसेसिव बनाएंगे, केवल यहाँ पे हम एपोस्ट्रॉफी लगा देंगे और फिर हमें लिख देना है क्लोथ। ओके एवरीवन, इतनी बात आयुष आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी। जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैं कोई नाम ही लिख लूँ, मैं यहाँ पे देखिए लिख लूँ मानस, प्लूरल की बात नहीं केवल एस की बात है। देखिए मानस के एंड में देखिए यहाँ पे एपोस्ट्रॉफी आप लगाएंगे कि एपोस्ट्रॉफी एस लगाएंगे, तो देखिए यहाँ पे चूंकि एंड पे एस है तो आप बस मानस पेन लिखेंगे। आप मानसस पेन यानी कि एपोस्ट्रॉफी एस अगर यहाँ पे लगा देंगे तो ये आपका गलत हो जाएगा, मानसस पेन हो जाएगा, जो कि बोलने में ऑकवर्ड लग रहा है। यानी कि वर्ड के एंड पे अगर आपको क्या मिल जाए, ये एपोस्ट्रॉफी मिल जाए, तो आप बस सीधा एपोस्ट्रॉफी लगा के फिनिश कर देंगे अगर इस वर्ड के एंड पे एस मिल रहा है। ओके एवरीवन, I wish आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो अब देखिए यहाँ पे हम लोग समझते हैं आगे। तो बस देखिए वही बात जो मैंने अभी आपको यहाँ पे समझाया वही चीज़ यहाँ पे दी गई है। देखिए एडम्स यहाँ पे एस एंड पे आया है, देखिए एपोस्ट्रॉफी से आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यहाँ पे एडम्स के बाद केवल एपोस्ट्रॉफी लगाया गया, देन अम्ब्रेला लिखा गया। ठीक है एवरीवन, अब चलिए हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते हैं आपके इस बुक का एक्सरसाइज जो दिया गया है।
अब देखिए यहाँ पे आपका पहला दिया गया द कॉलर ऑफ, हाँ तो यहाँ पे आपको देखिए करना क्या है, write down the possessive of the phrases given below, यानी ये जो फ्रेजेस दिए गए हैं इसका आपको possessive case में लिखना है, यानी कि अपोस्ट्रॉफी करके। तो यहाँ पे लिखा गया the collar of the dog, क्या लिखा गया है, the collar of the dog. तो देखिए इसे आप कैसे लिखेंगे, तो इसे आप लिखेंगे पहले तो भाई यानी किसका कॉलर, डॉग का कॉलर, तो यहाँ पे आप लिख लेंगे डॉग, और चूंकि ये डॉग देखिए सिंगुलर ही है तो आप यहाँ पे लगा देंगे apostrophe S, dog's collar. Okay everyone, I wish कि आपको पहला वाला समझ में आ गया होगा। अब देखिए ज़रा यहाँ पे आपका सेकंड दिया गया है the office of the manager, यानी मैनेजर की ऑफिस। अब इसे आप कैसे करेंगे, तो आपको इसमें क्या करना पड़ेगा, आप पहले लिख लेंगे यहाँ पे मैनेजर, क्या लिखेंगे, मैनेजर, फिर आपको लगाना है अपोस्ट्रॉफी एस, देन आप आगे लिख देंगे ऑफिस। ओके एवरीवन, तो यानी कि इसका possessive case बेटा आपको बन जाएगा मैनेजर्स ऑफिस। ओके एवरीवन, और साथ में आपको ये भी ध्यान देना, देखिए चूंकि यहाँ पे देखिए डॉग के बिफोर में यहाँ पे दा लगा हुआ है तो आपको यहाँ पे दा भी लगा लेना है। और वैसे ही यहाँ जैसे मैनेजर की पहले भी यहाँ पे देखिए आप आर्टिकल दा देख रहे हैं तो यहाँ पे आप क्या ऐड कर लेंगे दा, यानी the managers office. Okay everyone, चलिए इसे इरेज करते हैं, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करते हैं। सो अब देखिए थर्ड नंबर ये दिया गया था नेबर्स ऑफ माय नेफ्यूज, यानी मेरे मेरे नेफ्यू के पड़ोसी। अब इसको आप कैसे करेंगे, तो इसमें देखिए जो माय नेफ्यू है, अब देखिए एंड पे एस तो आया नहीं, यानी कि यहाँ पे आप लगा लेंगे एपोस्ट्रॉफी एस, तो लिखेंगे माय नेफ्यूज, और जो नेबर्स आप देख रहे हैं केवल इस वर्ड को आप क्या करेंगे, उठा करके बेटा यहाँ पे आगे लिख देंगे, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, my nephews neighbours. Okay everyone, look the question number four, it is saying the shop of the old man, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, द ओल्ड मैन। अब एंड पे एस तो है नहीं, तो यानी ये आपको यहाँ पे एपोस्ट्रॉफी एस ऐड करना है, द ओल्ड मैन्स, और ये जो शॉप वर्ड है इस शॉप वर्ड को आपको पिक करना है और यहाँ पे क्या करना है, एंड पे लगा देना है। Okay everyone, now let's solve question number five, the feathers of pigeon. तो यहाँ पे किसकी फीदर्स की बात हो रही है, पिजन की, यानी द पिजन को आपको यहाँ से पिक करना है, फिर आगे अपोस्ट्रॉफी एस लगाएंगे, द पिजन्स फीदर्स। अब यहाँ पे देखिए आप आर्टिकल दा को पिक नहीं करेंगे फीदर्स में, केवल आप फीदर्स को पिक करेंगे, यानी कि the pigeons feathers. Okay everyone, now six, the hut in which the plumber lives. तो देखिए ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए आपको कंफ्यूज करने के लिए इसने एंड पे लाइव्स लिव्स दे दिया, ठीक है। तो देखिए इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपका यहाँ पे मतलब केवल नाउन से होना चाहिए, और नाउन यहाँ पे क्या है, द प्लम्बर, यानी कि इसका जो आप possessive case बनाएंगे उसके लिए आप क्या लिखेंगे, द प्लम्बर, यानी कि आप केवल प्लम्बर को यहाँ पे लिख लेंगे, और प्लम्बर के बाद आपको क्या करना है, अपोस्ट्रॉफी एस लगाना है, और यहाँ पे किसकी, उस पे किसकी बात की जा रही है, उसके हट की बात की जा रही है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे द प्लम्बर्स हट।
And this will be the will be the passive of this one. अब देखिए यहाँ सेवन नंबर की बात करें, the poems written by Keats, यानी कि यहाँ पे केवल रिटन से आपको मतलब नहीं, ठीक, कंफ्यूज नहीं होना है, बस ये पोएट से आपको मतलब है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि जो पोएट का नाम है, देखिए पोएट के नाम के एंड पे बेटा यहाँ पे आपको एस मिल गया है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब इसका आप possessive case बनाएंगे तो आप केवल क्या लिखेंगे, K E A T S, Keats, then लगा देंगे केवल एपोस्ट्रॉफी। एपोस्ट्रॉफी के बाद आपको एस नहीं लगाना है, डायरेक्टली फिर आपको क्या लिखना है, पोएम लिख देना है। ओके एवरीवन, आई विश ये बात आपको समझ में आ गई होगी। आई सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, सॉरी एट। तो अब देखिए आपका एट क्वेश्चन क्या कह रहा है, this saying that the armlet belonging to her mother. तो यहाँ पे देखिए आपको हर मदर मिल गया, बस आपको सिंपली एपोस्ट्रॉफी एस लगा देंगे और इस आर्मलेट को आपको क्या करना, पिक करके यहाँ पे आगे लगा देना है, यानी कि यहाँ पे इसका possessive case क्या हो जाएगा, हर मदर्स आर्मलेट, यानी कि apostrophe S then armlet. Okay everyone, अब यहाँ पे देखिए हम लोग सॉल्व करते हैं next question. Let me change colour of pen, yes. So nine, the church named after Sir Becket. अब देखिए इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे, इस आपको सिंपली पहले ये नाम पिक करना है, चूंकि यही यहाँ पे एक नाउन है सर बेकेट। अब देख, चूंकि देखिए यहाँ पे एंड पे आपको एस तो मिल नहीं रहा है, यानी बेकेट के बाद आप लगाएंगे अपोस्ट्रॉफी, देन आपको पुट करना है बेटा एस, सर बेकेट्स, और फिर एंड पे चर्च को आपको पिक कर के वहां पे लिख देना है, यानी कि Sir Becket's church. Okay everyone, now it's time for ten, absence for two months. तो अब देखिए इसको आप कैसे लिखेंगे, इसको बस सिंपली आपको क्या कर देना है, वही तरीका, टू मंथ देन एपोस्ट्रॉफी लगाना है, क्योंकि यहाँ देखिए मंथ्स के एंड पे ऐसा आपको मिल रहा है ना, तो केवल एपोस्ट्रॉफी करेंगे, एपोस्ट्रॉफी के बाद अब आपको एस नहीं लगाना है, केवल लिखेंगे two months apostrophe then absence. Okay everyone, now अब यहाँ पे देखिए इलेवन, अब बल्कि आई थिंक आप लोगों को समझ में आ गया होगा, बट चलिए सॉल्व करा देता हूँ मैं। अब यहाँ पे देखिए हो जाएगा साइज ऑफ द कुर्ता, तो ये क्या हो जाएगा, kurta's size. Okay everyone, I wish ये आपको समझ में आ गया होगा। सिंपली कुर्ता एपोस्ट्रॉफी देन आपकी साइज को पिक करना है और आगे पुट कर देना है। ट्वेल्व की बात करें तो लिखा है the press release issued by the prime minister, तो यहाँ पे द प्राइम मिनिस्टर लिखेंगे, देन एपोस्ट्रॉफी देन एस लगाएंगे, द प्राइम मिनिस्टर्स, फिर क्या करेंगे, press release. Okay everyone, now here is now thirty number, the beliefs expressed by the priest, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, द प्रीस्ट एपोस्ट्रॉफी एस, क्या लिखेंगे, द द प्रीस्ट, और अब यहाँ पे देखिए क्या बिलीफ है, तो बस आपको क्या करना है, आगे बिलीफ को ऐड कर देना है और ऐसा आपका ये भी क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। Now next, the music played by Krishna, तो कृष्णा को आप कर देंगे कृष्णा's म्यूजिक। क्या करेंगे, कृष्णा's म्यूजिक। ओके एवरीवन, यानी कृष्णा के बाद एपोस्ट्रोफी एस एंड then आपको म्यूजिक लिख देना है। अब यहाँ पे देखिए 15 नंबर क्या कर रहा है, the clothes worn by Amita, तो अमिता के बाद आपको लगा देना है एपोस्ट्रोफी एस। आंसर में क्या लिखेंगे, अमिता's क्लोथ्स। आंसर में क्या लिखना है आपको, Amita's clothes. Fine everyone, so A number has been solve. Now let's look at the B. So look what the B saying that rewrite the following sentences by the use of possessive case, यानी कि आपको क्या करना है, यहाँ पे possessive case का यूज करना है। तो यहाँ पे देखिए आपका पहला क्वेश्चन क्या दिया गया, this is assignment of Anubhav, यानी कि ये असाइनमेंट किसके, अनुभव का है। तो यानी कि इस सेंटेंस को आप कैसे लिख सकते हैं, देखिए मैं बोल रहा हूँ, आप लोग प्लीज पेन कॉपी ले लीजिए और लिखते जाइए, क्योंकि अगर मैं लिखूंगा तो it will take lots of time, I don't want कि आपका टाइम बेटा वेस्ट हो। तो यहाँ पे देखिए आपका क्या हो जाएगा, this is the assignment of Anubhav, तो यहाँ पे इसको आप क्या लिख सकते हैं, अनुभव असाइनमेंट, ठीक है। तो अनुभव एपोस्ट्रोफी एस लगा देंगे और फिर इस असाइनमेंट को लिख देना है। यानी कि जो आपका नया सेंटेंस बनेगा, नया सेंटेंस में आपको क्या लिखना है, this is Anubhav's assignment. Okay everyone, अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, the shirt of the child is green. तो यहाँ पे देखिए आपका ऑफ जहाँ पे आएगा वहीं पे आपको possessive case यूज करना है, the shirt of the child. अब देखिए इसको आप possessive case में क्या लिख सकते हैं, द चाइल्ड को आपको पिक करना है, फिर एपोस्ट्रोफी लगा के शर्ट को लिख देना है। यानी कि यहाँ सेंटेंस क्या बनेगा, the child's shirt is green. क्या बोलेंगे, द चाइल्ड, यानी कि चाइल्ड लिखेंगे, देन एपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे, ठीक है। The child's shirt is green. Now let's take here third number and let's see what the third is saying. The wings of that bird are snow white in colour. देखिए यहाँ पे कहाँ पे ऑफ आया हुआ है, यहाँ पे ऑफ आया हुआ है, यानी कि आपका जो यहाँ पे, अ, सेंटेंस बनेगा, आप यहाँ पे लिख सकते हैं दैट बर्ड्स विंग्स। किसकी बात की जा रही है भाई, इस बर्ड के विंग्स की बात की जा रही है, और बर्ड यानी दैट बर्ड, फिर एपोस्ट्रोफी लगा देंगे, दैट बर्ड्स विंग्स। बाकी फिर जो रिमेनिंग सेंटेंस है इसको आपको लिख लेना है। तो सेंटेंस क्या बनेगा, फिर से एक बार मैं रिपीट कर रहा हूँ, लिख लीजिए अच्छे से, that birds wings are snow white in colour. Okay everyone, now the fourth number. अब देखिए यहाँ पे आपका फोर्थ नंबर क्या कह रहा है, Fourth number is saying that this is hat of Amrita. चलिए इसको तो मैं आप लोगों के ऊपर छोड़ रहा हूँ, या आप लोग प्लीज़ इसको सॉल्व करिए, और मैं चाहूँगा बेटा इसको आप लोग सॉल्व करने के बाद इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए, तो मुझे पता चले कि आप लोग वाकई मन से वीडियो देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं, क्योंकि काफ़ी ईजी क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे अगला क्या दिया गया है, the toy of child is noisy. तो बस यहाँ पे भी आपको वही करना है, यहाँ पे ऑफ दिया गया यानी कि आपका चाइल्ड और टॉय के बीच में रिलेशन बताना है। तो चाइल्ड को आप क्या कर देंगे, child's, C H I L D करेंगे, देन अपोस्ट्रोफी एस लगा देंगे, ठीक है। तो चाइल्ड्स और आगे क्या कर देंगे, टॉय। देखिए टॉय का आपको द पिक नहीं करना है, ठीक है। So child's toy is noisy, what will be answer, child's toy is noisy. हाँ थोड़ा सा स्पीड से मैं बोलूंगा, I will not take much of time. So six is saying that the book report of my cousin is superb. तो यहाँ पे देखिए ऑफ यहाँ पे लगा, यानी कि माई कजिन को आपको पिक करना है, ठीक है। ऑफ के बाद जो नाउन, नाउन आएगा आपको बस उसी को पिक करना होता है। तो यहाँ पे आप माई कजिन देखिए, कजिन के एंड पे देखिए क्या ऐसे है, नहीं है, तो यानी कि अपोस्ट्रोफी एस लगा सकते हैं। तो यानी आप सेंटेंस क्या लिखेंगे, माई कजिन्स बुक रिपोर्ट, क्या लिखेंगे, माई कजिन्स, और फिर ये बुक रिपोर्ट को आप क्या करेंगे यहाँ पे लगा देंगे, is superb. Seven, the stable of horse. तो ये भी देखिए इजी है, आई विश आप लोग कर पाएंगे। बस यहाँ पे हॉर्स है तो हॉर्स लिखेंगे, फिर अपोस्ट्रोफी एस लगाना है, क्या लिखेंगे, द हॉर्सेस एस्टेबल, क्या लिखेंगे, द हॉर्सेस एस्टेबल, यानी कि अपोस्ट्रोफी एस और फिर इस एस्टेबल को यहाँ पे लिख देंगे। Next is the school uniform of Meera. तो इसे आप लोग प्लीज इसका आंसर भी आप लोग करके कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, काफी इजी क्वेश्चन है। बस मीरा को पिक करना है, अपोस्ट्रोफी एस लगाना है, फिर क्या करेंगे, स्कूल यूनिफॉर्म को आगे ऐड कर देना है। Next, the rattle of boy is pink in colour. इसको तो मैं डेफिनेटली इसका आंसर मैं बिल्कुल बेटा नहीं बताऊंगा, आप लोग खुद से इसको सॉल्व करिए और कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। और हाँ, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिए, क्योंकि जब आप लोग बेटा वीडियो को लाइक करते हैं तो मुझे लगता है हाँ मेरा एफर्ट को आप लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं, अच्छा लग रहा है, वीडियो यूजफुल है, तो फिर मैं जो अगले वीडियोस के लिए मुझे मोटिवेशन मिलता है क्यों ना आप लोगों के लिए और सारी वीडियोस क्यों ना रिकॉर्ड की जाए। ओके एवरीवन, और हाँ प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, जिससे कि जितने भी आपके फ्रेंड्स लोग हैं सब लोग कनेक्ट हो जाए। सभी को बोलिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे कि जब कभी भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल जाए। सो देखिए बेटा, अब यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया, rewrite the given expressions in their plural form. हाँ ये काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है। तो अब देखिए यहाँ पे आपको बहुत दिमाग से करना है, यानी कि आपको यहाँ पे करना क्या है कि जो भी यहाँ पे आपको नाउन मिलेंगे जहाँ पे अपोस्ट्रोफी लगा होगा उसको आपको पहले प्लूरल फॉर्म में चेंज करना है, फिर देखना है कि वेदर जो ये फॉर्म दिया गया है एस वाला, ये आपको लगाना है कि नहीं लगाना है। देखिए समझिएगा यहाँ पे, यानी कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पे माई आंट लिखा हुआ है, यानी कि अगर मैं इसको दोबारा लिख लूँ my aunt, just a second spelling मैं करेक्ट कर लूँ, yes, so it will be my आंट। अब ज़रा यहाँ पे देखिए, जब माई आंट मैं लिखूंगा, यहाँ पे राइटिंग पे नहीं जाइएगा, समझने की कोशिश करिएगा, तो आंट का जो प्लूरल होगा बेटा वो क्या होगा, आंट्स होगा। यानी कि अब जब इसका आप क्या करेंगे, पॉसेसिव आगे बनाएंगे, तो आप ध्यान क्या देंगे, क्योंकि यहाँ पे एंड पे अब देखिए एस आ गया है, तो अब इसके जब दोबारा आप लिखेंगे तो आप केवल यहाँ पे केवल एपोस्ट्रॉफी लगाना है, समझ गए। यानी कि जब आप इसका प्लूरल बनाएंगे तो बन जाएगा my aunts apostrophe masons. I hope आप यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा बेटा। फिर से मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, यानी कि जब आप इसका प्लूरल बनाएंगे, अधिकतर प्लूरल के वर्ड में क्या होता है कि एंड पे आपको एस मिल जाता है, और possessive case का रूल क्या है कि अगर एंड पे एस है किसी भी नाउन के, तो जब उसका possessive case बनाते हैं तो केवल आप एपोस्ट्रॉफी लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा my aunts apostrophe masons. Okay, चलिए अब नेक्स्ट की बात करते हैं। यहाँ पे देखिए दिया गया the king. अब देखिए किंग को आप प्लूरल में चेंज करेंगे तो किंग का प्लूरल क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा किंग्स। अब यानी कि यहाँ पे किंग्स एपोस्ट्रॉफी, यहाँ तो द है तो आप द लगा दीजिए, और आगे दिया गया पैलेसेस तो आप यहाँ पे पैलेसेस कर दीजिए, ठीक है एवरीवन। यानी कि यहाँ पे देखिए जो ये एस लगा हुआ है, इस एस को आप रिपीट नहीं करेंगे, यानी कि लगाएंगे नहीं। क्यों नहीं लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे एंड पे आपको क्या मिल गया है, एस मिल गया है, ठीक है। अब जरा ये वाले क्वेश्चन को ध्यान दीजिए। आप देखिए अ मैन लिखा गया, ठीक है, और अ मैन का प्लूरल क्या होगा, तो आ तो हट ही जाएगा, यानी केवल मैन हो जाएगा। तो अब देखिए जरा सा मैन के एंड पे क्या एस आया, नहीं आया, यानी कि इसका जब आप पॉसेसिव बनाएंगे तो इसमें आप एपोस्ट्रॉफी एस लगाएंगे। क्यों, क्योंकि यहाँ पे एपोस्ट्रॉफी, एपोस्ट्रॉफी के पहले बेटा एस नहीं है, यानी कि जो मैन नाउन है ये एस से फिनिश नहीं हो रहा, तो क्या हो जाएगा, मैंस वर्ड्स। I wish कि अब तो आप लोगों का कॉन्सेप्ट डेफिनेटली क्लियर हो गया होगा। अब ऐसे देखिए द बुल हो गया। अब देखिए बुल के प्लूरल की बात करें तो क्या होता है, बुल्स होता है, आप लोगों को पता होगा। यानी कि इसमें भी आप केवल क्या लगाएंगे, एपोस्ट्रॉफी लगाएंगे, तो लिखेंगे बुल्स हॉर्न्स। ओके एवरीवन। अब जरा ये क्वेश्चन देखिएगा, लेडी देखिए, अगर मैं लेडी की बात करूँ, लेडी का प्लूरल आई विश आप सभी लोगों को पता होगा क्या होता है, लेडीज, और इसके एंड पे एस आता है, तो यहाँ पे लेडीज एपोस्ट्रॉफी फिर लिख देंगे क्लोथ्स, ठीक है। यानी कि आप एपोस्ट्रॉफी के बाद एस आपको नहीं लगाना है। पहले मैं इन चीज़ों को इरेज कर दूं जो लिखे हुए, जिससे कि आपको कंफ्यूजन ना हो। जस्ट अ सेकंड एवरीवन। और ऐसे आपको क्या करना है, सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। बस दिमाग में आपके क्या होना चाहिए कि भाई इसमें जो है प्लूरल बनाने पे जो नाउन है, नाउन के एंड पे एस आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर एस आएगा तो आपको क्या करना है, केवल एपोस्ट्रॉफी लगाना है, और अगर एस नहीं आ रहा है तो उस सिचुएशन में आपने क्या करना है कि केवल और केवल, जस्ट अ सेकेंड मैं इसे पहले ले लेता हूँ, हाँ तो चलिए भाई आ जाते हैं यहाँ पे सिक्स में। देखिए यहाँ पे दिया गया है द सोल्जर वेपन्स, तो सोल्जर का जो प्लूरल होता है वो सोल्जर्स होता है, यानी कि S O L D I E R S आप लगाते हैं स्पेलिंग में, तो इसका जो पोसेसिव बनेगा तो आगे दा तो आप देखिए लिख ही लेंगे, द सोल्जर्स एपोस्ट्रॉफी केवल लगाएंगे और क्या लिख देंगे फिर, वेपन्स। ओके एवरीवन।
अब देखिए यहाँ पे ज़रा देखिए ये वाला द बेबी, तो देखिए बेबी का जो प्लूरल होता है क्या होता है, बेबीज होता है, यानी कि आई ई एस, इसमें भी एंड पे एस मिल गया, यानी केवल एपोस्ट्रॉफी लगा देंगे और आगे केवल क्या, आगे फिर क्या कर देंगे, ट्वाइस लिख देंगे। हॉर्स की बात करें देखिए तो हॉर्स क्या, तो भाई ये सब कॉमन सेंस आप सब लोगों को पता ही होगा कि हॉर्स का जो प्लूरल होता है वो होता है हॉर्सेस, यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, हाँ मैं नीचे यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ये हो गया हॉर्स, प्लूरल हो जाएगा यहाँ पे हॉर्सेस, यानी कि एस आया है तो केवल एपोस्ट्रॉफी लगा देंगे। फिर आगे यहाँ पे सैडल्स है तो यहाँ पे आप क्या लिख देंगे, सैडल्स लिख देंगे। अब यहाँ पे देखिए आपका ये वुमन है तो वुमन का प्लूरल होता है बेटा वुमेन, यानी कि इसमें एस नहीं आता है, यानी कि इसमें आप एपोस्ट्रॉफी एस लगाएंगे, ठीक है, तो वुमेन्स कॉलेजेस। सो इस तरह से देखिए आपके इस चैप्टर के सारे एक्सरसाइज मैंने सॉल्व करा दी हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को चैप्टर के सारे क्वेश्चन समझ में आए हैं। अगर प्लीज़ आए तो अपना कमेंट्स फीडबैक बेटा ज़रूर शेयर करिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि नेक्स्ट चैप्टर यानी चैप्टर नंबर सेवन की वीडियो, यानी नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो आप लोग कब तक चाहते हैं। आप लोग कमेंट करके जब बताएंगे तभी मैं अपनी अगली वीडियो को रिकॉर्ड करूंगा। और प्लीज़ जो मैंने आप लोगों से अपील किया है, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, उनको बोलिए कि वो भी आए, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करने की कोशिश करिए, क्योंकि जब आप लोग शेयर करते हैं, लोग आते हैं, जुड़ते हैं, तो अच्छा लगता है, एक मोटिवेशन बेटा बेटा हम लोगों को मिलता है कि जो भी दो चार घंटे निकाल के आपके लिए हम लोग वीडियो यहाँ पे रिकॉर्ड करते हैं, तो आप लोग उसे एफर्ट, उस एफर्ट को आप लोग जाया नहीं जाने देते हैं, वो यूजफुल होता है, आप लोग देखते हैं और आप लोगों के वो काम का कंटेंट है, ठीक है। चलिए खैर फटाफट मिलते हैं अपने नए वीडियो के साथ। Thank you so much everyone, see you soon with the next video.